अस्सलाम वालेकुम viewers, this is Zainab Ali from Zainab cook house. तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा starter लाई हूँ जिसे चाइनीज़ starter भी कहा जाता है और ये शादियों में बहुत बारी बनता है। So this is called honey chicken. ये बहुत ही इजी मेकिंग है, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। Zainab CookHouse को Subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इसे केटर किया था Rajdhani Caterers ने, और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपका भी शूट करूं तो नीचे दिए हुए नंबर पे हमें कॉल करें। So let's start the process. तो इसके लिए आपको लेना है ब्रेस्ट पार्ट, थाइस का पार्ट नहीं लेना है, ब्रेस्ट पार्ट लेना है। इसको क्यूब में काट लेना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आप पॉइंट पे बात करें, पॉइंट पे बात करें, तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं रहता है कि कौन सा बोनलेस आपको यूज़ करना है। Everybody is not that smart. तो मैं उनके लिए बता रही हूँ जो सच में सीखना चाहते हैं। सो, यहाँ पे ब्रेस्ट पार्ट ले लिया है और आपको इसे मीडियम साइज़ में कट करना है। क्रिस्पी के लिए आप सीधा कट करते हैं और Honey Chicken के लिए आपको क्यूब में कट करना है। बहुत ही इजी मेकिंग है और बहुत ही जल्दी बन जाने वाला मेकिंग है। सो गाइस, इसके पहले हमने क्रिस्पी चिकन भी अपलोड किया था, अगर आपको वो देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लीजिए। सो, ये जो है ये है शादियों वाला मेकिंग Starters जो मुंबई स्टाइल में बनता है और बहुत ही इजी है और बहुत ही मज़ेदार। तो यहाँ पे स्टार्ट होगा इसका मैरिनेशन। तो ये अराउंड ट्वेंटी केजीज़ है, ठीक है। इसके बाद आपको डालना है इसमें अदरक का पेस्ट, जो कि ये Honey Chicken है, इसमें मसाला बहुत कम जाएगा, बहुत कम। इसके बाद गया है ग्रीन चिली का पेस्ट, अदरक, ग्रीन चिली और ये है गार्लिक पेस्ट, लहसुन का पेस्ट। अगर आप एक किलो एक किलो के लिए ले रहे हैं तो आपको वन वन टेबल स्पून ही डालना है। उसमें चाट मसाला गया है और ये है वाइट पेपर पाउडर। अगर वाइट पेपर पाउडर आपके पास अवेलेबल नहीं है so you can use black pepper powder. Black pepper इसलिए नहीं डालते हैं क्योंकि उसका कलर थोड़ा सा डिफरेंट होता है। ये गया अंडा और इसमें जाएगा अजीनोमोटो भी, ठीक है। तो अजीनोमोटो आप स्किप कर सकते हैं, मैंने आपको हमेशा से ही बताया है कि घर पे आप अजीनोमोटो ज़्यादा यूज़ ना करें। ओके, सो इसके बाद आपको इसे अच्छे से मैरिनेट करना है। इसमें जो गया है यह है गरम मसाला, ठीक है। बहुत हल्का गरम मसाला डालना है आपको, क्योंकि आपको इसका जो टेस्ट है वो हनी का ज़्यादा आएगा और एक हल्का सा स्पाइसी टेस्ट आएगा। इसको आप अगर घर पे बना रहे हैं तो ऑलमोस्ट इसे एट टू टेन आवर्स के लिए मैरिनेट करके रखें। जितना ज़्यादा मैरिनेट होगा उतना ज़्यादा इसका मज़ा आएगा। ये गया कॉर्नफ्लावर। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि कॉर्नफ्लावर अवेलेबल नहीं रहता है, ऐसी बात नहीं है। आप हर ग्रॉसरी शॉप पे जाए तो हमेशा आपको कॉर्नफ्लावर अवेलेबल ही रहेगा, ठीक है। अगर ये नहीं है तो आप थोड़ा सा अरारोट का पाउडर डाल सकते हैं।
अब इसको आपको मैरिनेट करना है अच्छी तरीके से, एक एक पीस पे आपका मसाला जाना चाहिए। सो गाइस, इसके पहले हमने जमजम बिरयानी अपलोड किया है, चिकन टिक्का बिरयानी अपलोड किया है, चिकन बारबेक्यू बिरयानी अपलोड किया है और बहुत सारे शानदार मेकिंग अपलोड किए हैं जो शादियों में बनते हैं Starters के, लाइक Tiranga Kabab और क्रिस्पी चिकन, तो वो भी आप चेक करें। ओके, सो तो मैरिनेशन का जो प्रोसेस है वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। और आपको अगर आ, लगे कि इसमें कॉर्नफ्लावर डालने का ज़रूरत है तो आप डाल दीजिए और इसे डीप फ्राई कर लेना है आपको। तो मेक श्योर करें कि आप कभी भी ज़्यादा कॉर्नफ्लावर ना डालें, क्योंकि इसमें जो मोटा सा लेयर होता है चिकन के ऊपर वो ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आपको चिकन का टेस्ट आना चाहिए, कॉर्नफ्लावर का नहीं। तो Chicken Crispy पे मैंने सेम सॉस बताया था because सब Starters के लिए वैसा ही सॉस बनता है। और इसका इसका या Chicken Crispy का जो भी सॉस होता है वो सॉस पे बहुत टेस्ट होता है, तो वो आपको प्रॉपरली देखना है। बड़ा सा पैन ले लीजिए, उसमें बहुत सारा तेल डालिए। ओके, सो क्रिस्पी या फिर कोई भी डीप फ्राई जो चीज़ होती है उसमें टेस्ट होता है because of the oil, तो वो आप थोड़ा ध्यान रखें, कम ऑयल में फ्राई नहीं करना है। इसके बाद इसमें जाएगा ज़ीरा, तो मीडियम टू हाई टेम्परेचर रखना है ताकि ज़ीरा आपका जले ना, उसका फ्लेवर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए तेल में। लहसुन जो है आपको थोड़ा सा चॉप करना है और थोड़ा सा खड़ा खड़ा सा लहसुन डालना है। इसे भूनना है बट कलर चेंज नहीं करना है। मैं आपको जो पॉइंट्स बता रही हूँ, अगर आप उसी तरीके से फॉलो करके किसी भी चीज़ का मेकिंग बनाते हैं Zainab CookHouse का वीडियो देखकर, तो कभी भी आपकी रेसिपी ख़राब नहीं होगी। अब गया इसमें लहसुन का पेस्ट, तो खड़ा लहसुन और लहसुन का पेस्ट इसमें दोनों ही जाएगा। जो केटरिंग होता है वो एक अलग लेवल का केटरिंग होता है। ये बावर्ची वाला केटरिंग नहीं है जो भटियारे लोग खाना बनाते हैं उस तरीके का नहीं है। ये शादियों में वगैरह जो बनाते हैं उसका ये मेकिंग है। इसमें अदरक का पेस्ट गया है, इसके बाद इसमें सॉस गया है, टमाटो सॉस। इसमें हर तरीके के सॉस जाएंगे लगभग, और जो भी सॉस आपके पास अवेलेबल है you can use any kind of sauce, like Maggi का अवेलेबल रहता है डी मार्ट में, और अगर आपको कमर्शियल यूज़ करना है so you can go to Crawford market, वहाँ पे आपको हर एक तरीके की हर एक रेंज में सॉस मिल जाएगी। बट अगर आप घर पे बना रहे हो तो हमेशा ध्यान रखें कि अच्छी क्वालिटी का यूज़ करें। इसके बाद गया है इसमें chilli sauce, tomato sauce, chilli sauce, अब तक कि ये दो सॉस गया है। अब इसको आपको भून लेना है, अच्छे से भून लेना है, क्योंकि और इतना भूनना है कि इस पे जो ऑयल है वो ऊपर आ जाए।
तो बहुत ही इजी मेकिंग है गाइस, आई होप आपको ये पसंद आ रहा होगा। और इसके अंदर कलर भी गया है तो कलर ऑप्शनल है, और अगर आपको कलर यूज़ करना है तो आप बॉश का ब्रांड यूज़ कर सकते हैं। इंडिया में फ़िलहाल फ़िलहाल Mumbai में this is one of the best brand जो केटरिंग वाले यूज़ करते हैं। ये गया ग्रीन चिली का पेस्ट। तो ग्रीन चिली का पेस्ट डालते वक्त आप हमेशा ध्यान रखें कि वो एकदम बारीक पिसी हुई हो। इसमें गया है Ajinomoto. Guys you can follow us on Zainab cook house Instagram and Facebook, वहाँ पे भी मैं कुछ अपलोड करती हूँ तो आप देख सकते हैं। यहाँ पे है चीनी, ठीक है, तो चीनी आपको डालना है। नमक जो है वो आपको थोड़ा चक चक के डालना है क्योंकि सब सॉसेस में नमक अवेलेबल होता है, तो ऐसा नहीं कि आपका सॉस एक अलग तरीके का हो और उसमें नमक एक अलग तरीके का हो। तो बस कुछ ही मिनटों में आपका ये जो सॉस है वो रेडी हो जाएगा। तो HONEY CHICKEN है तो हनी को कभी भी आपको पकाना नहीं है, कभी भी नहीं पकाना है क्योंकि उसका एक अलग तासीर होता है। आपने सॉस को एक बार भून लिया, थोड़ा सा सॉस लेके उसमें आपने फ्राइड चिकन डाल दिया, उसको अच्छे से आपको हाई हीट पे टॉस करना है। मेक श्योर करें कि आप चाइनीज़ वोक का यूज़ करें। सो गाइस, अगर आपको ये मेकिंग पसंद आई होगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं आपका कमेंट एक एक पढ़ती हूँ और उसका रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करती हूँ। और मैं चाहती हूँ कि आपको इस Zainab CookHouse से ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो। और अगर आप अपने वेडिंग का शूट करवाना चाहते हैं हमसे तो नीचे दिए हुए नंबर पे कॉल करें। बस आपको गार्निश करना है विथ सम स्प्रिंग ऑनियंस और इसे ड्रिजल करना है विथ हनी। बस आपका HONEY CHICKEN रेडी हो गया है। सो गाइस, मिलती हूँ नेक्स्ट मेकिंग या व्लॉग के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।